तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है अपने YouTube channel vinaykipathshala में। और आज बच्चों हम लोग इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे exercise 13D, जो कि कक्षा 8 की इकाई 13 वृत्त और चक्रीय चतुर्भुज से ली गई है। तो बच्चों सबसे पहले जान लेते हैं कि आज की एक्सरसाइज में नियम कौन सा लगेगा, और वो है हमारा कि चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग 180 अंश होता है। ध्यान रहे चतुर्भुज चक्रीय होना चाहिए। चक्रीय यानी एक चक्रीय चतुर्भुज एक वृत्त की परिधि पे उसके चारों शीर्ष होने चाहिए। इस स्थिति में ये कोण और ये कोण, इन दोनों को अगर जोड़ देंगे तो 180 अंश होना चाहिए। उसी प्रकार से ये वाला कोण और इस कोण को, इन दोनों को भी हम जोड़ देंगे तो 180 अंश होना चाहिए। ठीक है, तो इसी नियम पर आधारित पूरी एक्सरसाइज है। तो हम लोग चलते हैं और देखते हैं कि क्या है इस एक्सरसाइज का प्रश्न नंबर एक। उसके पहले नियम को एक बार और आप लोग याद कर लें। ठीक है, तो पहला प्रश्न हमारा यहाँ पर दिया गया है कि पार्श्व चित्र तेरह दशमलव तीन दो में, यानी इस चित्र में चक्रीय चतुर्भुज ए बी सी डी की भुजा ए बी यानी इस भुजा को आगे बिंदु ई तक बढ़ाई गई है। बहिष्कोण कोण सी बी ई का मान ज्ञात करो। इस कोण का मान पूछ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग देख रहे हैं कि ये एक वृत्त है, उसके अंदर एक चतुर्भुज बना हुआ है और ऐसा चतुर्भुज है जिसके चारों शीर्ष जो हैं वृत्त की परिधि पे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ये चतुर्भुज हमारा चक्रीय हुआ, और चक्रीय चतुर्भुज होने का मतलब ये है कि सम्मुख कोण का योगफल 180 अंश होगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कोण डी और कोण बी हमारा कितना होगा, 180 अंश। लगाएंगे आंसर। चूंकि चतुर्भुज ए बी सी डी चक्रीय है, अतः कोण डी प्लस कोण बी बराबर 180 अंश। अब यहाँ से कोण बी हमारा ये कितना आएगा, कोण बी बराबर आएगा 180 माइनस कोण डी। कोण डी था 115 अंश, तो 180 माइनस 115 यानी ये आया पैंसठ अंश। ठीक है, अब यहाँ पे आप देखेंगे कि ये कोण हमारा निकल के आ गया पैंसठ अंश। तो यहाँ पे फिर से आप देखिए कि ये पूरा कोण होगा 180 अंश, तो ये वाला कोण कितना होगा, 180 में से पैंसठ घटा देंगे। तो देखो आगे कैसे लिखेंगे, अतः कोण, कौन सा कोण हमसे पूछा था, सी बी ई बराबर 180 माइनस पैंसठ, 180 में से पैंसठ घटा देंगे तो ये फिर से 115 अंश आ जाएगा और यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं आप लोग इसको समझ गए होंगे। अब हम देखेंगे विकल्प में 115 अंश कौन सा ऑप्शन दिया गया है। तो ये पहला ऑप्शन दिया गया था, इसका मतलब ये हमारा सही है और यही हमारा आंसर आ जाएगा। तो देखा आपने कितना आसान प्रश्न था। तो अब हम लोग चलते हैं इसके अगले प्रश्न यानी प्रश्न नंबर दो पर।
तो बच्चों हमारा दूसरा प्रश्न है कि पार्श्व चित्र तेरह दशमलव तीन तीन में, यानी इस चित्र में ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज इस प्रकार से है कि ए बी समांतर सी डी, ये किसका चिन्ह होता है? ये समांतर का चिन्ह होता है, ठीक है। तो देखो ए बी कौन है ये और सी डी कौन है ये, ये दोनों समांतर रेखाएं हैं। इसका मतलब ये हुआ कि इनके बीच का अंतर समान है। अब समांतर रेखाएं होने से कई इसमें प्रॉपर्टीज और बढ़ गई, ठीक है। सबसे पहली तो ये प्रॉपर्टी बढ़ गई, यहीं पे बता देते हैं, जब दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काटती है, मैंने बताया था, तो उसके अंदर के कोणों का योगफल 180 अंश होता है और ये अंतः कोण होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये तिर्यक रेखा हो जाएगी, ये समांतर रेखा हो जाएगी, तो ये दोनों कोणों का योगफल भी 180 अंश होगा। समांतर रेखाओं का मतलब ये चीज़ इसमें ऐड हो जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहला देखो क्या पूछा है, कोण ए प्लस कोण डी, वही कह रहा है कोण ए प्लस कोण डी बराबर 180 अंश हो जाएगा इसमें, क्योंकि ए बी समांतर है डी सी के, तथा ये कैसे कोण है अभी आपको बताया था, संगत कोण है। अब दूसरा आता है कोण बी प्लस कोण डी बराबर 180 अंश, बी और डी ये दोनों का योग 180 है ही, क्योंकि ये कैसे कोण है, चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण है, ठीक है। तो वो तो हम लोग इस नियम में पढ़ ही रहे हैं, क्योंकि ये कोण चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोण है, ठीक है, समझ गए आप लोग। तीसरा जो ऑप्शन है वो ये है कि कोण ए बराबर कोण बी, ये दोनों कोण बराबर होंगे। क्यों बराबर होंगे? क्योंकि कोण ए प्लस कोण डी 180 अंश है और कोण बी और कोण डी ये भी 180 अंश है, तो यहाँ पे हो जाएगा कोण बी प्लस कोण डी। अब यहाँ से डी डी कट जाएगा तो ए बराबर बी आ जाएगा, यही आया है, तो ये हमारा रिक्त स्थान में कोण बी प्लस कोण डी भरा जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। अब यहाँ पे एक बार फिर से आपको रिपीट कर दें कि चक्रीय चतुर्भुज इसमें है प्लस समांतर रेखाएं भी हैं, तो समांतर रेखाओं, चक्रीय चतुर्भुज का नियम तो था ही कि सम्मुख कोणों का योग 180 अंश होता है, और समांतर रेखाओं की भी कई कंडीशंस आ जाती हैं। जब दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काटती है तो उनके अंतःकोणों का योग 180 अंश होता है, उसी हिसाब से ये संगत कोण हुए और इनका योग 180 अंश हुआ। तो इसको मिला के तीन प्रश्न थे, आसान से उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। तो अब हम लोग चलते हैं इसके अगले प्रश्न यानी प्रश्न नंबर तीन पर। तो बच्चों हमारा यहाँ पर तीसरा प्रश्न दिया गया है कि पार्श्व चित्र तेरह दशमलव तीन चार में ओ वृत्त का केंद्र, ये वृत्त का केंद्र है, यदि जीवा एसी और जीवा बीसी बराबर हो, लिखा है जीवा एसी बराबर बीसी, एसी जीवा ये है, बीसी जीवा ये है, ठीक है, ये दो भुजाएं बराबर हैं। इसका मतलब ये होगा कि ये जो त्रिभुज है इसके दो कोण बराबर होंगे। कौन से कोण बराबर होंगे? इसके सम्मुख कोण ये वाला और इसके सम्मुख कोण ये वाला, ये दोनों कोण भी आपस में बराबर होंगे, ठीक है। आगे कह रहा है तो कोण ए बी सी तथा इनके इनके मान ज्ञात करो, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या कर देखेंगे, यहाँ पे एक सबसे पहला और महत्वपूर्ण नियम ये लगेगा कि ये व्यास है, ठीक है, और केंद्र से होकर के जाता है इसलिए ये व्यास है। तो यहाँ पे लिखेंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि अर्धवृत्त पर बना कोण समकोण होता है, ये हम लोगों ने कक्षा सात में पढ़ा था। क्या पढ़ा था? कि अर्धवृत्त पे बना कोण समकोण होता है। अब देखो ये व्यास है, इसका मतलब आधा ये है आधा वृत्त ये है, तो अर्धवृत्त पे बना कोण कौन सा? ये वाला, ये समकोण होगा, यानी ये नब्बे अंश का होगा, ठीक है। अतः कोण सी बराबर नब्बे अंश। अब हमने आपसे बोला था कि बाकी के जो दोनों कोण है ये और ये होंगे बराबर, ये हमने मान लिया x, तो ये भी हमारा कितना होगा x। तो हम लिखेंगे अतः x plus x plus नब्बे अंश बराबर एक सौ अस्सी, क्योंकि त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योगफल कितना होता है एक सौ अस्सी अंश। अब यहाँ से x और x हो गए दो एक्स बराबर एक सौ अस्सी, और ये नब्बे इधर आएंगे माइनस के हो जाएंगे, एक सौ अस्सी में से नब्बे जाएंगे बचेंगे नब्बे, ये दो एक्स बराबर। तो यहाँ से x बराबर कितना आएगा, बहुत आसान है, x बराबर नब्बे बटे दो यानी पैंतालीस अंश। तो यहाँ से हमारा एक कोण निकल के आ गया, अतः कोण ये भी हमारा पैंतालीस अंश हो गया और ये भी हमारा पैंतालीस अंश हो गया। प्रश्न हमसे पूछ रहा था कोण ए बी सी का मान, तो हम लिख देंगे अतः कोण A B C, A B C यानी ये वाला कोण बराबर पैंतालीस अंश। तो एक तो हमारा आंसर आ गया, ठीक है। दूसरा हमसे पूछ रहा है कि कोण A C B, A C B ये और कोण ए पी बी इनका योगफल। तो यहाँ पे लगेगा हमारा चक्रीय चतुर्भुज का नियम, क्योंकि चतुर्भुज ये जो है इसके चारों शीर्ष जो है वृत्त की परिधि पे है, तो हम यहाँ से क्या करेंगे, लिखेंगे चूंकि चतुर्भुज ए पी बी सी कैसा है, चक्रीय है, अतः नियम चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योगफल एक सौ अस्सी अंश होता है, कोण सी प्लस कोण पी बराबर एक सौ अस्सी अंश। और प्रश्न में कोण सी हमारा पूरा डिटेल में लिख दो ए सी बी, कोण ए सी बी प्लस कोण पी यानी ए पी बी, कोण ए पी बी बराबर एक सौ अस्सी अंश। ये हमारा दूसरा जो प्रश्न पूछ रहा था वो भी निकल के आ गया। तो इस प्रकार से आपने देखा कि ये प्रश्न नंबर तीन हमारा कंप्लीट हो गया। I hope कि आप लोग इसको बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। तो अब हम लोग चलते हैं इसके अगले प्रश्न यानी प्रश्न नंबर चार पर।
तो बच्चों हमारा यहाँ पर चौथा प्रश्न दिया गया है कि पार्श्व चित्र तेरह दशमलव तीन पाँच यानी इसमें वृत्त का केंद्र ओ है और ए ओ बी ये रेखा व्यास है। वृत्त पर बिंदु सी और डी इस प्रकार से है कि कोण सी ए बी ये तीस अंश और कोण ए बी डी चालीस अंश है। कोण सी ए डी और सी बी डी का मान ज्ञात करो। यहाँ पे देखो क्या क्या दिया गया है। एक तो हमें दिया गया है ये कोण तीस अंश का, इधर कोण चालीस अंश का है। तो हमसे ये पूरा कोण पूछ रहा है और इधर ये वाला पूरा कोण हमसे पूछा है, ठीक है। तो हमें इसका मान पता हो जाए, इसका मान पता हो जाए। उसके लिए सबसे पहले तो हम लोग इस त्रिभुज को देखेंगे, ठीक है। तो ये व्यास रेखा है, इसका मतलब यही फिर से हम वही काम यहाँ पे लिखेंगे कि चूंकि हम जानते हैं अर्धवृत्त पर बना कोण समकोण होता है, ठीक है। तो कौन सा कोण हमारा समकोण हो जाएगा, ये वाला। अतः कोण ए सी बी बराबर नब्बे अंश, ठीक है। वह कोण वही काम इसके लिए भी ए डी बी बराबर नब्बे अंश, ए डी बी बराबर नब्बे अंश, ठीक है। अब आगे क्या है, ये पूरा त्रिभुज एक के तीनों अंतः कोणों का योगफल एक सौ अस्सी अंश होता है। ये तीस अंश है, ये नब्बे अंश है, तो ये कितने अंश का हो जाएगा। तो यहाँ पे हम त्रिभुज ए बी सी में हमें कोण ए बी सी में कोण बी देखना है, ये वाला, ठीक है। तो हम लिख देंगे कोण ए बी सी बराबर एक सौ अस्सी अंश माइनस इन दोनों को जोड़ के घटा देंगे, नब्बे नब्बे प्लस तीस, तो एक सौ अस्सी माइनस एक सौ बीस यानी ये आ गया हमारा साठ अंश, ये वाला कोण हो गया साठ अंश, ठीक है। अब अंत में हम देख लेंगे त्रिभुज ए डी बी में, ठीक है। इसमें भी हमें कौन सा कोण निकालना है, ये वाला, यानी ए बी ए डी, ठीक है, कोण बी ए डी बराबर, इसमें भी वही काम, ये कोण हमारा आ गया नब्बे अंश, ये चालीस अंश है, तो ये वाला कितना होगा एक सौ अस्सी में से हम इन दोनों को जोड़ के घटा देंगे। क्यों? क्योंकि तीनों कोणों का योगफल होता है एक सौ अस्सी अंश, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा, एक सौ अस्सी माइनस एक सौ तीस, तो ये आएगा पचास अंश, तो ये हमारा आ गया पचास अंश। अब हमसे प्रश्न कौन कौन से कोण पूछ रहा है, कोण सी ए डी, ठीक है, तो लिख देंगे अतः कोण सी ए डी बराबर सी ए डी, ये पूरा कोण पचास धन तीस या तीस धन पचास बराबर अस्सी अंश, हमारा एक आंसर आ गया, ठीक है। आगे पूछ रहा है कोण सी बी डी बराबर, तो ये भी एक साठ है एक चालीस है, साठ धन चालीस यानी सौ अंश। तो ये दोनों हमारे आंसर आ गए, एक अस्सी अंश और एक सौ अंश। उम्मीद करते हैं आप लोग इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। तो अब हम लोग चलते हैं इसके अगले प्रश्न यानी प्रश्न नंबर पाँच पर। तो बच्चों यहाँ पर पांचवा प्रश्न हमारा दिया गया है कि पार्श्व चित्र तेरह दशमलव तीन छः यानी इसमें चतुर्भुज पी क्यू आर एस वृत्त के अंतर्गत बना है, यानी कि ये चक्रीय चतुर्भुज बना है। यदि कोण आर अस्सी अंश और कोण एस पचासी अंश हो तो कोण पी तथा कोण क्यू के मान ज्ञात करो। तो सबसे पहले चूंकि हमें ये पता चल गया कि ये चक्रीय चतुर्भुज है, तो हम ये लिख देंगे कि चूंकि हम जानते हैं कि चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योगफल कितना होता है, अभी आपने नियम पढ़ा था एक सौ अस्सी अंश होता है, ठीक है। तो अब यहाँ से कोण एस और कोण क्यू कितना होगा, एक सौ अस्सी अंश, कोण एस प्लस कोण क्यू बराबर एक सौ अस्सी अंश। तो यहाँ से कोण क्यू बराबर कितना आएगा, एक सौ अस्सी अंश माइनस कोण एस, और कोण एस हमारा कितना दिया गया है पचासी अंश, तो एक सौ अस्सी में से पचासी घटा देंगे पचानवे अंश आ जाएगा, यही हमारा आंसर हो गया। अभी कोण पी निकालना है, तो एक ये कोण पी और, और कोण पी प्लस कोण आर बराबर ये भी हमारा एक सौ अस्सी अंश हो गया। तो यहाँ से कोण पी हमारा कितना आएगा, एक सौ अस्सी अंश माइनस कोण आर, तो एक सौ अस्सी अंश माइनस कोण आर है हमारा अस्सी अंश, तो यहाँ से ये आएगा हमारा सौ अंश और यही हमारा आंसर आ गया। तो ये हमारा हो गया सौ अंश और ये इधर आ गया पचानवे अंश, जो कि हमारा आंसर है। तो बच्चों उम्मीद करते हैं कि ये प्रश्न नंबर पाँच भी आप लोग बहुत अच्छे से समझ गए होंगे, बहुत आसान प्रश्न है। तो अब हम लोग चलते हैं इसके अगले प्रश्न यानी प्रश्न नंबर छः पर। तो बच्चों यहाँ पर छठवां प्रश्न है कि पार्श्व चित्र यानी इस चित्र में दो वृत्त एक दूसरे को बिंदुओं P और Q पर प्रतिच्छेद करते हैं। चक्रीय चतुर्भुज ए पी क्यू सी और दूसरा चक्रीय चतुर्भुज बी पी क्यू डी इस प्रकार है कि ए पी बी और सी क्यू डी ये रेखाखंड है, ये मतलब सीधी रेखा है। अब देखो इतना प्रश्न कह दिया है तो अब ये हम सबसे पहले इसमें ज़्यादा कुछ दिया गया है तो हम सबसे पहले ये लिख लेते हैं कि हमें क्या-क्या दिया है। तो सबसे पहली बात हमें दी है कि ए पी क्यू सी व बी पी क्यू डी कैसे चतुर्भुज हैं, चक्रीय चतुर्भुज है। दूसरा क्या दे रहा है, दूसरा ये दे रहा है कि ए पी बी व सी क्यू डी क्या है, रेखाखंड है। ठीक, आगे कोण ए हमें दे रहा है पचानवे अंश और कोण सी हमें दे रहा है अस्सी अंश। तो अब हमसे पूछ क्या रहा है, यानी ज्ञात क्या करना है, तो हम लिख देंगे ज्ञात करना है। सबसे पहला कोण बी कितना है, कोण डी कितना है, उसके बाद कोण ए पी क्यू कितना है और कोण पी क्यू डी कितना है। ठीक है, ये बचे हुए कोण हमसे पूछ रहा है। कोण बी और कोण डी ये वाले दोनों कोण पूछ रहा है और A P Q, A P Q यानी ये कोण पूछ रहा है और P Q D, P Q D ये कोण पूछ रहा है। ठीक है, तो इनके हमें मान ज्ञात करने हैं। तो सबसे पहले हमें जो है चक्रीय चतुर्भुज है, अब देखो तो इसका मतलब ये हुआ कि सम्मुख कोणों का योगफल 180 अंश है, ये पचानवे है तो ये वाला कितना होगा, इधर वाला आप लोग बताओ, यहाँ से ये होगा 180 माइनस पचानवे, तो ये हो जाएगा हमारा पचासी अंश। ठीक है, ये पचासी अंश हुआ, ये पूरा होगा 180 अंश, तो ये वाला कितना होगा, 180 में से पचासी घटा देंगे पचानवे अंश। ठीक है, एक कोण हमारा निकल के आ गया। वही काम यहाँ पे, ये है 80, ये हम 180 में से 80 घटाएंगे तो कितना आएगा, 100 अंश। अब ये 100 अंश आ गया तो ये पूरा 180 अंश है, इसका मतलब ये बचेगा 80 अंश हमारा। ये दोनों कोण निकल के आ गए। अब इन दोनों में वही काम आ जाएगा कि ये सम्मुख कोणों का योगफल 180 अंश है तो ये 80 है, तो ये 80 है, इसका मतलब ये हमारा 180 में से 80 घट जाएगा, ये हमारा 100 आ जाएगा। वही काम इधर पचानवे है तो ये 180 में से पचानवे घटा देंगे, ये हमारा पचासी अंश आ जाएगा। ठीक है, आप लोग लिख लेना, हम सीधा सा इनके आंसर लिख रहे हैं क्योंकि आप लोग समझ चुके हैं बहुत अच्छे से। तो यहाँ से हमारा हम लिख देंगे अतः कोण बी बराबर पचासी अंश, कोण डी बराबर सौ अंश, कोण ए पी क्यू बराबर सौ अंश और कोण पी क्यू डी बराबर पचानवे अंश। चारों हमारे आंसर आ चुके हैं। I hope कि आप लोग भी इसको बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। तो अब हम लोग चलते हैं इस एक्सरसाइज के अंतिम प्रश्न यानी प्रश्न नंबर सात पर। तो बच्चों यहाँ पर हमारा सातवां और अंतिम प्रश्न है कि पार्श्व चित्र तेरह दशमलव तीन आठ में ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है, यदि कोण सी एक्स अंश और कोण ए बराबर टू एक्स अंश हो तो एक्स का मान ज्ञात करो। यहाँ पे दिया है चक्रीय चतुर्भुज, यहाँ पे लिख दो चूंकि दिया है ए बी सी डी चक्रीय चतुर्भुज है, अतः चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग कितना होगा? 180 अंश होगा। बार बार हम इसको इसलिए लिख रहे हैं जिससे कि आपको बहुत अच्छे से याद हो जाए। ठीक है, तो 180 अंश होता है, अतः क्या होगा? कोण ए प्लस कोण सी बराबर 180 अंश। कोण ए हमें दिया है टू एक्स, कोण सी दिया है एक्स बराबर 180 अंश। टू एक्स और एक्स हो गए थ्री एक्स बराबर 180 अंश। तो यहाँ से एक्स बराबर हमारा कितना निकल के आएगा? एक सौ अस्सी बटे तीन, तीन छक्का अठारह बराबर साठ अंश। तो यहाँ से x बराबर हमारा निकल के आया साठ अंश और यही हमारा आंसर आ गया। बहुत आसान प्रश्न था दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप लोग इस प्रश्न को बहुत अच्छे से समझ गए होंगे और इसी प्रश्न के साथ इस एक्सरसाइज को भी बहुत अच्छे से समझे होंगे। इसी के साथ हमारी ये एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। और अब ले लीजिए आज का होमवर्क, और होमवर्क में आपको बताना है अपने देश के यानी भारत देश के वर्तमान वायुसेना अध्यक्ष कौन है। जी हाँ, वायुसेना अध्यक्ष जो वर्तमान में है उनका नाम अपने नाम के साथ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हम तक अवश्य पहुंचाएं। वीडियो पसंद आने पर इसको लाइक करें, दोस्तों के बीच में शेयर अवश्य करें और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं कल फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।